आरंभ करें। नमस्ते मित्रों, आज का जी जी आज का जो प्रेस वार्ता है, हालांकि मुख्य तौर पर एक राज्य से संबंधित है, उस राज्य तक सीमित नहीं है। वो इंडी अलायंस की कुमंशा को पूरी तरह से प्रतिबिंबित करता है। मैं बात कर रहा हूं झारखंड का, जहां झारखंड में सोरेन सरकार ने पिछले आज से दो सप्ताह पहले चार वर्ष का कार्यकाल पूरा किया और इस चार वर्ष में जो बदहाली झारखंड ने देखा है वो मेरे ख्याल से देश के हर व्यक्ति को एक बार फिर आगाह करेगा कि इंडी अलायंस से दूर रहना कितना जरूरी है। पांच अलग-अलग विषय पर मैं बहुत बड़ा संक्षेप में आपको लेकर चलूंगा। Corruption, law and order, unemployment, जो पूरी तरह से प्रशासनिक व्यवस्था कोलैप्स की है वहां पर वो, और जो मुख्यमंत्री ने वहां पर एक तरह से सोशल अनरेस्ट कायम करने की कोशिश की है। देखिए, आपको पूरी जानकारी है कि हेमंत सोरेन जी को सातवां समन ईडी द्वारा पिछले कुछ दिनों पहले दिया गया था। कई सारे जो हैं करप्शन के मामले हैं, जिसमें जो दो प्रमुख मामले हैं लैंड स्कैम और माइनिंग स्कैम। लैंड स्कैम, ये सारे स्कैम्स और भी स्कैम्स हैं जो transfer posting scam, liquor scam, liquor scam जो एक कॉमन लिंक बनता जा रहा है। जितनी भी इंडी अलायंस की सरकारें हैं वो शराब घोटाले में उनका लिप्त होना एक जो है बड़ा सा बड़ा कॉमन फैक्टर दिख रहा है। जहां तक लैंड स्कैम और माइनिंग स्कैम का की बात आती है, देखिए इस दोनों स्कैम्स में एक पैटर्न बहुत ही व्याप्त आपको नजर आएगा। ये हेमंत सोरेन के जो नजदीकी आईएएस ऑफिसर्स और उनके जो निजी जो प्राइवेट स्टाफ है उनकी मदद से हो रहा था। लैंड स्कैम एक ऐसा स्कैम है जिसमें आर्मी लैंड और रांची के आसपास के मुख्य प्लॉट्स जो हैं लगभग 4.55 एकड़, चार दशमलव पांच पांच पचपन एकड़ के प्लॉट्स जो हैं मैनिपुलेटेड डॉक्यूमेंट्स, फर्जी डॉक्यूमेंट्स के तहत बेचे और खरीदे गए हैं। मनी लॉन्ड्रिंग का बहुत बड़ा इसमें एंगल है और गिरफ्तारियां जो हुई हैं उसमें हेमंत सोरेन की एक, एक नजदीकी आईएएस ऑफिसर छवि रंजन का नाम मुख्य रूप से जो है, मुख्य रूप से सामने आता है और पंकज मिश्रा जो स्वयं उनके एमएलए रिप्रेजेंटेटिव रहे हैं। माइनिंग स्कैम की जानकारी आपको खुद है। देखिए, इससे बड़ा माइनिंग स्कैम से बड़ा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट केस नहीं हो सकता, जहां की एक माइनिंग मिनिस्टर के तौर पर हेमंत सोरेन ने, हेमंत सोरेन जो व्यापारी बनकर बेनामी तौर पर अपने ही लोगों को उन्होंने बड़े-बड़े खनन स्कैम्स, बड़े-बड़े खनन के ठीक ये कॉन्ट्रैक्ट दिलाए और फिर वो बिजनेसमैन जो है हेमंत सोरेन, जो एनवायरनमेंट एनवायरमेंट मिनिस्टर था, उससे सारे क्लियरेंसेस जो है लिपापोती के जरिए हासिल करता है। अब माइनिंग स्कैम में भी जिस आईएएस ऑफिसर का नाम सबसे प्रमुख तौर पे आता है वो है पूजा सिंघल, जो हेमंत सोरेन की करीबी मानी गई है, और स्वयं अभिषेक प्रसाद जो पिंटू के नाम से जाना जाता है, जो उनका प्रेस एडवाइजर रहा है। देखिए, ये विषय झारखंड तक सीमित इसलिए नहीं है क्योंकि पिछले तीन दशक में हमने हमेशा देखा है कि कांग्रेस जो है झारखंड में जेएमएम का साथ देती है या जेएमएम सेंटर में कांग्रेस का साथ देती है केवल और केवल भ्रष्टाचार को अंजाम देने के लिए। 1991 का जेएमएम ब्राइबरी केस आपको याद होगा, 1994 में कन्विक्शन हुआ था, 1994 में पहली बार जो है कन्विक्शन हुआ था शिबू सोरेन का, जिसमें स्वयं उनको अपने ही निजी सलाहकार शिवनाथ झा की हत्या में दोषी पाया गया था। लंबा चला ये केस और 2018 में पूरी तरह जो है वो अपने लीगल जो जो, जो उनके ऊपर केसेस चल रहे थे उनसे फाइनली जो है उनको मुक्ति मिली, जिसमें उसको उन्होंने कई साल जो है जेल में भी बिताए। 2006 में मधु कोडा को कांग्रेस की ही मदद से मुख्यमंत्री बनाया गया। वो वो मधु कोडा जो मुख्यमंत्री बनने के साथ जिसकी प्राथमिकता थी कि लाइबेरिया और अफ्रीका के कई देशों में माइंस खरीदे, और जो जो जिस लेवल का वो स्कैम उन्होंने किया था वो कांग्रेस की कांग्रेस के बगैर संभव नहीं था। और आज एक बार फिर हम देख रहे हैं कि कांग्रेस की पूरी पूरी मदद जो है हेमंत सोरेन को प्राप्त है, जिस वजह से हेमंत सोरेन आज इतने ढीठ हो गए हैं कि बाकी लोगों की तरह अरविंद केजरीवाल और एक कोऑपरेटिव मॉडल ऑफ करप्शन जो है कायम करने का पूरा प्रयास वो ये पूरी इंडिया अलायंस की सरकारें कर रही हैं। अब इस पूरे प्रकरण में जो सबसे बड़ा विक्टिम होता है वो वहां का आदिवासी समाज है। ये लोग जो अपने आप को जल, जंगल, जमीन का रक्षक मानते हैं, ये सबसे बड़े भक्षक बन गए हैं आज आदिवासी समाज के। दूसरा विषय जो है वो लॉ एंड ऑर्डर का आता है। ये एक आर्टिकल जो है प्रभात खबर में ये छपा था 17 दिसंबर को। रांची के अंदर, केवल रांची के अंदर जो है एक साल में 2511 घर दुकानों में चोरी और 199 लोग अगवा, 181 दुष्कर्म नोट किए गए, जो मेरे ख्याल से रांची के इतिहास में सबसे बड़ा ये क्राइम रेट है। और ये सीधे सीधे जो है राज्य सरकार के क्रिमिनल्स के प्रति जो उनका जो एक स्नेह है, उनका संरक्षण जो उनको प्राप्त है, उसके बगैर ये संभव। बहुत सारे ऐसे इंस्टेंसेस हुए हैं। गौ गौ तस्करी के अनेक मामले जो है गिरिडीह के इलाके से सामने आते हैं। आपको याद होगा एक साल पहले एक महिला पुलिसकर्मी की किस प्रकार से गाड़ी से रौंद कर रांची के ही आउटस्कर्ट्स, रांची के ही पास एक जगह है जहां के उसको उनको मारा गया था, एक महिला पुलिसकर्मी को। लेकिन आज जो क्राइम का स्तर है वो एक अलग लेवल पे जा रहा है। अब जेल में बैठे जो क्रिमिनल्स हैं वो मीडिया को धमकी देते हैं जेल से। अभी एक वारदात जो है सामने आया था जिसमें योगेंद्र तिवारी नामक एक क्रिमिनल ने प्रभात खबर के प्रधान संपादक को जेल में बैठे धमकी दी थी और उनको, उनके खिलाफ एक्शन के बजाय योगेंद्र तिवारी के बयान पर एक फर्जी मामला जो है संपादक के विरुद्ध दर्ज किया गया था। ये बहुत ही ये, ये पन-, ये पांच एक पांच जनवरी का मामला है। तो आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से भ्रष्टाचार और क्राइम में कांग्रेस और जेएमएम जो है आपस में जो है साझेदार रहे। तीसरा विषय जो अनएम्प्लॉयमेंट का आता है, हेमंत सोरेन ने एक, एक जो उनकी सबसे बड़ी पोल प्रॉमिस थी 5 लाख जॉब वो दिलाएंगे। हाल ही में उनके मंत्री ने असेंबली में यह कबू-, ये कबूल किया है कि पिछले 5 सालों में केवल सरकार ने 357 नौकरियां दिलाने में का-, सरकार को कामयाबी मिली है। तो आप समझ सकते हैं कि जहां 5 लाख की बात कर रहे थे वहां 357 जॉब्स मिले हैं। जो जेपीएससी एग्जाम वो साल में 3 बार कराने की प्रॉमिस कर रहे थे, पिछले 4 वर्षों में केवल एक ही जेपीएससी का एग्जाम हुआ है और उसकी भी प्रक्रिया पिछले राज्य सरकार के कार्यकाल के दौरान आरंभ हो चुकी थी। तो स्वाभाविक है कि आज जो राज्य का युवा है वो पूरी तरह से त्रस्त, और आप, आप, आपने पढ़ा होगा यहाँ पे किस प्रकार से जो है रोज कोई ना कोई आंदोलन हो रहा है, जो युवा वहां पर परेशान है वो, अ, सरकार के खिलाफ जो है अनेक अनेक आंदोलन आरंभ कर रहा है। एक और विषय जो बहुत प्रबल रूप से आ रहा है वो एडमिनिस्ट्रेटिव कोलैप्स का पूरी तरह से। तमाम ऐसे रिपोर्ट्स, तमाम ऐसे अगर आप स्वयं वहां पे जाते हैं तो पूरी तरह जो हेल्थ सेक्टर है, जो स्वास्थ्य व्यवस्था है और अनेक उसके उदाहरण हैं जो, जो सरकारी हॉस्पिटल्स हैं, धनबाद के S N M H C H hospital में जो वहाँ का मोरेटे-, क्रिम-, अ, मोरेटोरियम है जहाँ के शव रखे गए हैं, वो शव जो हैं इस प्रकार से रखे गए थे कि उसमें जो है चूहे उन शवों को खा रहे थे। देवघर की अगर बात करें तो देवघर के सदर अस्पताल में 50 नए वेंटिलेटर जो हैं पूरी तरह से अनयूज्ड हैं, उनका बिल्कुल प्रयोग नहीं किया गया है और वो, उन, उन, उनका, उनका कोई काम नहीं हुआ। उसके बजाय जो है ऐसा पाया गया है कि उसी अस्पताल के अधिकारी जो हैं प्राइवेट अस्पताल में लोगों को भेज रहे हैं मरीजों को। रांची के रिम्स में जो है बेड की कमी पिछले लंबे समय से बेड की कमी, और देखा गया कि जो गंभीर रूप से बीमार मरीज भी हैं वो भी, उनको भी जो है जमीन पर फर्श पर जो है लिटाया जाता है या रखा जाता है।
इसके अतिरिक्त जो है फिरौती में जेएमएम की विशेष महारत है। कई ऐसे व्यापारी हैं रांची, झारखंड, रांची, जमशेदपुर, धनबाद, हजारीबाग के अंदर जिनको कॉल आते हैं जेलों से, जिनको कहा जाता है कि यदि आपको अपना व्यापार सुरक्षित रखना है तो इतना रकम आप इस व्यक्ति को दे दें। और ये आज की प्रक्रिया नहीं है, ये 90 से चली आ रही है। पिछले दो वर्षों में एक बार दोबारा जो है जेएमएम के संरक्षण में, हेमंत सोरेन के संरक्षण में इसको बहाल किया गया है और इससे जो है व्यापारी वर्ग जो है वहां पर विशेष तौर पर त्रस्त है, विशेष तौर पर परेशान है। लेकिन एक और जो सबसे बड़ा मुद्दा है, हेमंत सोरेन की अर्बन नक्सली मानसिकता से उन्होंने हर संभव प्रयास किया है झारखंड में सामाजिक और आर्थिक बदहाली, एक अराजकता का माहौल बनाने का। आपको याद होगा पिछले फरवरी में एक सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा, लोगों से आग्रह किया कि आप अपने पैसे बैंक्स में जमा ना करें, आप उसको एक प्लास्टिक में बांधकर जमीन के अंदर दफना दें। एक निर्वाचित मुख्यमंत्री के द्वारा यह कितना इरिस्पॉन्सिबल बयान हो सकता है, आप इसकी कल्पना कर सकते हैं। और विशेष तौर पर यह इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि जन धन योजना के एक दशमलव सात करोड़ अकाउंट पिछले नौ वर्षों में केवल झारखंड में खुले हैं। तो एक तरफ जहां हम आर्थिक समावेश का विशेष प्रयास कर रहे हैं, चार करोड़ की आबादी में, झारखंड की चार करोड़ की आबादी में यदि 1.7 करोड़, एक दशमलव सात करोड़ लोगों के पास बैंक अकाउंट्स नहीं थे, उनके बैंक अकाउंट्स खोले गए। हेमंत सोरेन ऐसी स्थिति में प्रयास कर रहे हैं कि वापस जो है उनको एक फॉर्मल बैंकिंग व्यवस्था से बाहर निकालने का। ये कितना एक मिस्चीवियस, कितना एक शरारती उनका बयान था, आप उसका अंदाजा लगा सकते हैं। देखिए, पिछले कुछ वर्षों में केंद्र सरकार का विशेष ध्यान झारखंड के ऊपर रहा है। जमशेदपुर रांची हाईवे जो यूपीए सरकार की दोषपूर्ण लैंड एलोकेशन लैंड एलोकेशन के कारण कई सालों तक लिटिगेशन में रहा, कई उसको हमने पिछले तीन वर्षों में पूरी तरह क्लियर किया और आज जो जिस दूरी को तय करने में 125 किलोमीटर की दूरी को तय करने में कई बार चार घंटे लगते थे, आज मात्र दो घंटे में वो दूरी तय होती है। जिस प्रकार से देवघर का विकास हुआ है, देवघर के मंदिर मंद, के मंदिर परिसर का एक तरह से जिस तरह से पुनरुत्थान हुआ है, एक नया नए तरीके से क्रिएट किया गया है, देवघर एयरपोर्ट क्रिएट किया गया है। जिस प्रकार से बिरसा मुंडा की लेगेसी को एक वैश्विक स्तर पर प्रधानमंत्री जी के इनिशिएटिव द्वारा बढ़ावा मिला है। इन सारे चीजों, इन सारे ऐसी स्थिति में जो हेमंत सोरेन की जो हरकतें हैं वो झारखंड को कई वर्ष और कई दशक पीछे ले जा रही हैं और ये बड़ा चिंता का विषय है। मैं स्वयं झारखंड में बड़ा हुआ हूं, अपने प्रारंभिक 20 वर्ष वहां पे बिताए हैं मैंने, और झारखंड एक अद्भुत समन्वय है शहरी विकास का और जनजातीय समृद्धि का। ये बहुत बड़ी विचित्र बात है कि जिस समय बिरसा मुंडा, भगवान बिरसा मुंडा अपनी आंदोलन, अपने आंदोलन को अंजाम दे रहे थे अठारह सौ अंठानवे निन्यानवे में अंग्रेजों के विरुद्ध, लगभग उसी समय जमशेदजी टाटा जो है भारत का सबसे पहला स्टील प्लांट स्थापित करने की एक संकल्पना, एक योजना बना रहे थे जमशेदपुर के अंदर, जिसका नाम उस वक्त साकची था और साकची को उन्होंने एक तरह से तय किया था 1908 में। इस अद्भुत मिश्रण को, जो कि भारत के लिए विकास का एक नया आयाम तय कर सकती थी, पिछले चार वर्षों में हेमंत सोरेन ने पूरी तरह से त्रस्त कर दिया है, पूरी तरह से बर्बाद कर दिया है। और ये press conference इसलिए जरूरी था क्योंकि ये हेमंत सोरेन तक सीमित नहीं है। इंडी अलायंस को के सारे पार्टनर्स जो हैं लगभग एक तरह से एक समान तरीके से करप्शन को बढ़ावा देते हैं, एक समान तरीके से लोगों को और गरीबों को लूटते आए हैं। और झारखंड जो है उसमें एक इंडी अलायंस को भी एक नई दिशा दे रहा है, एक नए स्तर पर ले जा रहा है करप्शन और अराजकता के माहौल में। तो ये एक तरह से चार वर्ष का जो हेमंत सोरेन का सरकार था उसका एक लेखा जोखा था और एक रिपोर्ट कार्ड था। मैं इसको जो है अपने वार्ता को यहाँ समाप्त करूंगा और जो अगर यदि प्रश्न है आपके तो उसका उत्तर दूंगा।
झारखंड में लगातार अधिकारियों के खिलाफ ईडी में जांच चल रही है, एक के बाद एक कई अधिकारी फंसते जा रहे हैं, लेकिन अभी तक किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई। ये कहना है वहाँ किसी पीडी के द्वारा डराया जा रहा है, गिरफ्तारी किसी की नहीं हुई।
पल्लवी सिंघल गिरफ्तार हो चुकी है, एक और आईएएस ऑफिसर, दोनों दोनों केसेस में, दोनों केसेस में छवि रंजन जो है, छवि रंजन लैंड स्कैम में और पूजा सिंघल माइनिंग स्कैम में, दोनों की गिरफ्तारियां हुई हैं। और साथ में जितने रेट, देखिए एक, एक कॉमन पैटर्न है इन सारे स्कैम्स में, एक कॉमन पैटर्न है, कुछ उनके निजी सलाहकार और सबसे करीबी निजी सलाहकार पिंटू, जो अभिषेक प्रसाद के नाम से जाना जाता है और जिसको झारखंड में लोग पिंटू के नाम से जानते हैं, प्रेस एडवाइजर, वो माइनिंग स्कैम में मुख्य रूप से जो है इन्वॉल्व हैं। उसके सारे जो है इलाकों पर रेड पड़े हैं कई जो है, बल्कि अभिषेक प्रसाद जो उनका अभिषेक प्रसाद जो उनका एमएलए रिप्रेजेंटेटिव है, उनके घर से हेमंत सोरेन के पासबुक और सारे उनके डिटेल्स मिले हैं, जिसमें कि बहुत ही संदिग्ध इंफॉर्मेशन है जो स्थापित करते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस में सीधे सीधे जो है तार, सारे तार जो हैं हेमंत सोरेन से जुड़ते हैं। लेकिन आईएएस ऑफिसर्स का जहां जहां तक सवाल है, दोनों की गिरफ्तारियां हुई हैं, छवि रंजन और पूजा सिंघल की।
धीरज साहू के यहाँ जो इतने बड़े पैमाने पे मिला कैश मिला, तो वो शराब घोटाले से ही आप मानते हैं कि वो झारखंड का मुख्यमंत्री एनडीए अलायंस की बात आप ले रहे हैं, कनेक्शन है वो?
देखिए, मैं आपसे ये पूछता हूं कि धीरज साहू में ऐसा क्या टैलेंट था जो कांग्रेस उन
मेरा सवाल जवाब कि जो झारखंड के में आपने लीकर स्कैम की बात की, क्या वो कनेक्ट है उससे?
देखिए जांच चल रही है तो मैं स्पष्ट रूप से उस पर नहीं बता पाऊंगा क्योंकि ये एक इवॉल्विंग सिचुएशन है। इनफैक्ट जो माइनिंग स्कैम भी कैसे आया सबके सामने, एक दूसरा मनरेगा स्कैम की जांच चल रही थी। मनरेगा स्कैम में जो अनियमितता पाई जा रही थी वो उस लेवल की थी कि जांच अधिकारियों को लगा कि ये एक और स्कैम इसमें इन्वॉल्व है। तो झारखंड में स्कैम जो है ये केवल चार स्कैम उस तक सीमित नहीं है। एक फिरौती का एक अलग स्कैम होगा, लव जिहाद की तो बात में मतलब वो छूट गया, लव जिहाद के चक्कर में लैंड जिहाद का स्कैम चल रहा है। पाकुड़, दुमका, डुम, ये सारे इलाके जो मुख्य तौर पर जो हेमंत सोरेन के इलाके हैं, इसमें बड़े पैमाने पर अंकिता जो एक विक्टिम थी लव जिहाद की, रूबिका पहाड़न जो एक और विक्टिम थी लव जिहाद की, एक बड़ा लैंड जिहाद चल रहा है जिसमें कि पूरा संरक्षण बांग्लादेश से आए इलीगल माइग्रेंट्स को प्राप्त है सोरेन सरकार का। ये लोग जो है आदिवासी लड़कियों को लुभाकर शादी करते हैं और फिर लैंड ग्रैबिंग भी इन्वॉल्व है। तो बहुत सारे स्कैम हैं, अभी तो खुलासा होना शुरू हुआ है और मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर रुकेगा। जब और छह महीने में और या जब हमारी सरकार आएगी वहां पर तो आपको पता चलेगा कि और भी बहुत सारे स्कैम जो हैं पनप रहे थे। ये इंडी अलायंस की सारी राज्य सरकारें अपने अपने राज्यों को एक एटीएम के तौर पर उसका इस्तेमाल करती है, जिसमें झारखंड भी एक एक प्रकार से जो है इंडी अलायंस का फ्लैग बेरर है करप्शन के विषय पर।
तुहिन जी, कांग्रेस ने पीसी की और कहा कि भाजपा जो है वो समाज को बांटती है, अब वो हिंदू धर्म को संप्रदाय में बांट रही है और यूपी कांग्रेस के नेता जो है पंद्रह जनवरी को जाएंगे दर्शन करने, तो वो हम पे आरोप न लगाएं।
देखिए, कांग्रेस पार्टी न्याय की जब बात करती है तो भगवान राम के साथ जब न्याय हो रहा है तो उससे उसको उतनी आपत्ति क्यों है? क्या कांग्रेस पार्टी का ये मानना है कि यूपी के जो उनके नेता हैं, यूपी के जो उनके नेता हैं वो जाए तो ठीक है, लेकिन बाकी नेताओं को आवश्यकता नहीं है? तो ये क्या मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है कि क्या कांग्रेस उसको अयोध्या के, के में जो प्राण प्रतिष्ठा होने जा रहा है, क्या कांग्रेस उसको एक लोकल इवेंट मानती है? कांग्रेस बहानों की तलाश में रही है हमेशा से।
कल मैं किसी शो पे था, वो कह रहे हैं कि एक शंकराचार्य ने इसका, इसके प्रति विरोध जताया। मेरा उनसे बस एक ही प्रश्न है कि उन्नीस सौ इक्यावन में जब नेहरू ने तब के राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सोमनाथ के मंदिर के की पुनर्स्थापना में जाने से रोकने का प्रयास किया था, क्या उस वक्त भी यही कारण थे कि कोई किसी शंकराचार्य ने मना किया था? कांग्रेस हमेशा बहानों की तलाश में रही है कि किस प्रकार जो है वो हिंदू आस्थाओं के विरुद्ध जा सके, किस प्रकार। और ये विशेष तौर पर 1998 से ये प्रवृत्तियां जो हैं कांग्रेस में और ज्यादा व्याप्त हो गई हैं, जब से आयातित गांधियों के, के, के प्रभाव में कांग्रेस पार्टी रही है, तब से ये प्रवृत्तियां जो हैं हिंदू आस्थाओं का तिरस्कार करने की और ज्यादा व्याप्त है कांग्रेस में। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you.